कपड़ों की मैचिंग से जिन्दगी में आनंद नहीं बरसा करता है थोड़ी देर को तो बरस जाता है लेकिन मैं आप से निवेदन कर रहा हूँ कि कपड़ों की मैचिंग ही नहीं चार लोगों के बीच में रहती हो मन की मैचिंग कर लो जीवन में आनंद का प्राती हो जाएगी, कपड़ों की मैचिंग से बड़ी मन मैचिंग हुआ करती है, अपना मन ऐसा बना लो, सांस से भी मैच कर जाए, अपना मन ऐसा बना लो, ननन से भी मैच कर जाए, देवर से भी मैच कर जाए, अरे जो मन की मैं चिंग कर लेता है उसे जीवन में किसी और स्वर्ग की आवश्यक्ता नए चार लोग हैं मन मैं चिंग कर लोगा मैं तो कर लेता हूँ अजित आता है तो मन मैं चिंग कर लेता हूँ नंदू जी आते हैं तो मन मैं चिंग कर लेता हूँ मैंने तो संजु रारा से मन मेंचिंग कर ली प्रकाश से कर ली और तो और पिध्या दिवान से कर ली और भी बताऊ निर्मल बढ़ जात्या से कर ली वो जिसकी निर्मल से मन मेंचिंग हो गई उसका चातुरमा सफन हो जाया करता मन की मेंचिंग मन मेच कर लो मेरे कामरे में छोटे बच्चे आते हैं मैं उनसे मन मेच कर लेता हूँ बड़े अरते उनसे मन मेच कर लेता हूँ कोई सिधान्त पाठी आता है कोई मुझसे आगम की बाते करे तो मैं आगम से भी मन मेच करने की ताकत रखता हूँ और कोई बेवहार की बाते करे तुम्हें बेवहार से भी मन मैच करने की ताकत रखता हूँ मन की मैचिंग सबसे बड़ी मैचिंग है हम मंदिर जाते हैं पूजन पाठ करते हैं भगवान के दर्सन करते हैं लेकिन भगवान से मन मैचिंग नहीं कर पाते हैं इसलिए जैसे जाते हैं वैसे ही खाली लोट करके बापिसर आजाते मन की मैचिंग सबसे बड़ी मैचिंग है एक बात याद रखना इसकूल बदलने से नंबर नहीं बढ़ा करते हैं मेरे भाई से नंजरे बढ़ बढ़ गर finei刚art एक चाहिए वित अनवब कि हाफसे ने नवेदम है नजरे बदली तो नचारे बदल गये नजरे बदली यतो नचारे बदल गए और जिस्तीने रुख बदला किनारे बदल गए जैल सुना को ही तो बदल अंतिम संदेज दे के बाद समाफ करता हूँ दस बच चुके हैं कि तु जिन्दा है तो जिन्दगी की जीत पर यकीन कर अगर कहीं है स्वर्ग तो उतार ला जमीन पर देखा इस स्वर्ग में जाने की बात करते हैं तो मरने की बाद स्वर्ग मिलेगा या नहीं मिलेगा मेरी चोटी बातें छोटा आगमी की चोटी बातें मानो स्वर्ग जाने की जरुवत नहीं स्वर्ग उतर कर घर में हमारी थुख चला रही ना घ्याना की आज को स्वर्ग बना लो कलरी स्वर्ग बनेगा आप सबने सुना अनुगरही थो मैंने का माता जी कहां रहती हो उसकी आँखे फरगे उसने का महाराज इसी धरमशाला में रहती हो मेंने का क्या करती हो बोली इस उमर में क्या करती है मेंने का आपके परिवार में कौन कौन है बोली कौन ही नहीं है ना लड़का है ना लड़की मेंने का दादा जी बोली हूँ तो बहुत पहले चले बहे बिलकुल अकेली हो हाँ माराज क्या करती हो कुछ नहीं बच्चों को बाट साला पढ़ाती हो सफेद साड़ी पहलती है बच्चों को बाट साला पढ़ा दिया करती हो 2000 की बात है 2000 एकी में गया अम्मा जी तुम्हारा गुजारा कैसे चलता है उसने कहा मेरे पती की पैंसन मिलती है तीन सो रुपे महीने सोचिए तीन सो रुपे महीने आप किया तीन लाख आते हैं फिर भी कमी है तो वो तीन सो रुपे में गुजारा किया करती है मैंने उससे पूछा कि अम्मा जी तीन सो रुपे में तो गैस का स्रेंगर भलता है तुम घुजारा कर लीती है इतना प्यारा जवाब उसमा ने दिया कि महराज करना चाहो तो तीन सो रुपे में भी हो सकता है और नहीं करना चाहो तो तीन लाख में भी घुजारा नहीं हो सकता है क्या कमी है महराज मिले दो बस्तों का नियम है तीसरी साड़ी आती है पहली वाली छोड़ दिया करती हो दो ही कपड़े पहलती है महराज इस एक उड़िया के लिए दो रोटी मिल गई, दाल मिल गई, गुजारा अराम से गुज़ता है दिर भर अरहंत नाम भजती हूँ, सिद्ध नाम भजा करती हूँ उसी के भरोसे इस मंदिर में रहती हूँ मिनका दादी, कभी कोई समस्या हुई तो बुरी कुछ नहीं, वो है न, उस अब वेवस्ता करता है 25 साल से मैं हाँ पत हूँ, कोई तकलीफ नहीं महराज उस बुढिया के चेहरी पर इतना आनंद दिखा, मुझे इतना आनंद सहिद उतना आनंद किछे बड़े-बड़े संतों के चेहरी पर भी दिखाई नहीं दिया करता है कोई जरूरी नहीं है कि जो घरवार छोड़ के चला जाए वो सन्यासी होता है सन्यासियों का आनंद तो घर बैठ कर भी प्राप्त किया जाता है घर जेट कर भी अपने उस आनंद को उस भुडिया में इतना संतोस मैंने का अम्मा जी क्या पढ़ाती हो बोले ग्रप संग्राई तक्त्वार सूत्र छेडाला मैंने का अम्मा जी तुम पढ़ी लिखी कहां तक हो बोले एक किलास भी नहीं देखे जो कभी स्कूल नहीं गए मैंने का अम्मा जी जब स्कूल नहीं गए तो ये बढ़ाती कैसे हो संस्क्रत इतत्वास तो तो कैसे बढ़ाती हो बोले महराज मेरे पिताजी पुराने ख्याल के थे उन्होंने मेरी सारी शिक्षा घर पर ही कराई लेकिन वो इस तरह के व्यक्ति थे कि उन्होंने मुझे पढ़ना तो सिखाया लिखना नहीं सिखाया मैं का ऐसा किसा हो सकता है बोले मैं पढ़ सकते हूँ लिख नहीं सकती हूँ मैं एक किस्मी सदी में ऐसे भी लो हम तो बिना लिखे पढ़ी नहीं पाए और ये कहती है मैं पढ़ी हूँ लेकिन लिखी मेरे पिता ने मुझे लिखना नहीं सिखाया मैं निका क्यों भोले मेरे पिता जी अक्सर कहते थे बेटी तो पढ़ना जितना सीखना है मैं सिखा दूँगा कलम मत पकरना कभी जिन्ने के मैं आज भी पैंसर लेने जाती हो तो अंगूठा लगाती हो मैं अपना नाम नहीं लिख पा लेकिन पढ़ लेती हो कि लिखा बड़ी अजीब सिख्षा है मैं लेकर ऐसा क्यों किया तुमारे पिता जी ने वो इसलिए किया कि बेटी जिस दिद्ध मैं तेरा विवाह कर दूँगा शादी कर दूँगा वो तूज जब सस्राल में जाएगी वो सस्राल में जब तेरा मन नहीं लगेगा और सस्राल में यदि तुझे कष्ट मिलेंगे और मैं तुझे लिखना सिखाऊंगा ना तो तु मुझे चिठियों में सिकायते लिख करके बेजेगी और मैं नहीं चाहता कि मेरी बेटी सस्राल की बुराई चिठियों में लिख करके बेजे बेटी हम भारत के लोग है जो तकदीर में होता है हम उसे स्वीकार कर लिया करते है हमारे देश की बेटिया तो वो बेटिया है यदि कोडी पती से भी साधी कर दो तो मेना सुन्दी उसे भी स्वीकार कर लिया करती है हम उस देश की बेटिया है बेटी तु लिखना मत कभी जिंदगी में जो भी सुख दुख मिले सहन करना पहले मुबाइल तो चलते नहीं थे फॉन तो चलते नहीं थे चित्थियां लिखी जाती थी कितना अच्छा युग था वो चित्थियों का कैसे कैसे अर्मान लिखे जाते थे अच्छे अच्छे सब्दों का संकलर हुआ कियारा करता था मुबाइल में आज तक किसी बेटी ने नहीं कहाओगा कि पूझे पिता जी प्रणाम लेकिन चित्थियों में लिखा जाता था पूझे पिता जी अब तु हाई हेलो हेलो डैड जीते जी मार डालो उसको डैड कर दिया हेलो मुबत्ती बना दो उसको ज्याना था पहले कितने अच्छे सब्दों दे थे आपकी बेटी आज कोई बोलता है मैं खलानी बोल रही हूँ मैं जिगानी बोल रही हूँ पापा ज्यान रखना पहले नहीं जब चिठ्थियां लिखते थे न तो आदमी की भासा सुधरा करते थे पोस्ट में नाता था दोड़ कर बाहर जाते थे चिठ्थी आई चिठ्थी आई किसी का संदेश आया होगा और एक चिठ्थी आजाए पूरा खर चिठ्थी चीनता था किसी चिठ्थी किसी चिठ्थी कहां गए वो दिन हमारे कहां गए वो संस्कती अब तो वाट्स आफ पे सारे मेसिज चले जाते है ना तो भीजने वाले को पता की क्या लिखा है और ना पढ़ने वाले वो पता की क्या लिखा है वो यहां से फारवर्ट करता है वो वहां से फारवर्ट कर देता है बदल गया जमाना कहां गए वो चित्थियों के दिन सोचिए विचारा करिए कितने अच्छे अच्छे सब्दों का संकलन हुआ करता था मानिवर बदल नहीं संसकतिया, बदल नहीं शब बताएं, उस माँ ने कहा, मेरे पिता जी ने केबल इसी बात से मुझे नहीं पढ़ाया, कि तु अपने जीवन के सुख दुख मुझे लिखेगी, बेटी, ससराल की उदाई पीहर में करो, तो माता पिता को दुख होता है, बेटा, ये ज्यादा सिर्पे मत चड़ने देना उद्धों को, एक काम करना, एक दो महीने देखना, उसकी बाद हम अलग और तु मालग, सेप्रेट, सेप्रेट त्याम रखिये हैं, मानुआ, क्या जमाना रहा वो, जब चार, पाँच, दस, बारहा मेंबर, एक साथ पोजन किया करते थ बदल नहीं सब बबस्ता है, वो अम्मा मुझे आज भी याद है, अब वो है या नहीं, या दुनिया से चली गई, मुझे नहीं पता, लेकिन उसमें जो बात बोली, संसकारों की पूंजी, मेरे पिता में मुझे दी थी, और आज में अपने पिता ने, सुनकर लग रहा जो बेटी के दुख में भी साथ नहीं दिया, लेकिन उस बुढ़िया ने कहा महराज, भरी जवानी में बिद्वा हो गई, लेकिन मेरे बाप की सीखने मुझे मजबूत बनाया, राज में अखेली जिन्दकी जी रही हो, मैंने दूसरा विवाय भी किया, मैंने सुसाइट क का रास्ता नहीं अपनाया, मैंने भरी जवानी में धर्व का रास्ता पगड़ लिया, राज में साथ प्रितमा लेकर के अपने जीवन का कल्यान, कर रही दिर्थ, सीख, ये डाट, ये फटकार, ये मुसीबतों में बहुत काम आती हैं मेरे बाप के लोग के,